ये चेतावनी उस वक्त और भी ज्यादा खतरनाक हो जाती है जब ये दावा सामने आता है कि रूस के राश्रपती पुतिन ने नेटो को 31 तुकडो में तोड़ने का प्लान तयार कर लिया है पश्चिमी मीडिया का दावा है कि रूस ने ये उकरेन के साथ साथ योरप को अपने परमाणों घेरे में ले रखा है रूस में छोटे बड़े सभी तरह के परमाणों बम तयाना थे रूस के परमाणों बम बेलारूस में आक्टिव हो गए है रूस के टैक्टिकल न्यूक्लियर बम क्राइमिया में लगे हुए है रूस के परमाणों हथियार काला सागर में मौझूद है रूस के परमाणों बम बाल्टिक सागर में भी होने का दावा है रूस की तरह ही कलिनिंग्राद में भी छोटे बड़े सभी तरह के परमाडू हथियार लगे हुए अगर अपने इस न्यूक्लियर गेम को पोतिन ने अन्जाम तक पहुचा है तो पूरे युरप का गेम ओवर हो सकता है अगर ऐसा हुआ तो दुनिया ऐसा धमाका देखेगी कि तबाही की गबाप पनेगी ऐसा खौफनाक मंजर पूरी प्रित्धवी पर छाजाएगा जिसकी बराबरी हिरोशिमा और नागा साकी में हुए परमाडू धमाके मिल कर भी नहीं कर पाएंगे रूस से पोलन पर सिर्फ तीन मिनट में प्रहार हो सकता है रूस से बेलजियम साथ मिनट में हमला हो सकता है रूस से जर्मनी पर दस मिनट के अंदर परमाडू हमला हो सकता है इटली तक सिर्फ ग्यारा मिनट में रूस का परमाडू बम पहुँच जाएगा वहीं पश्श्वी मीडिया में छपी एक दूसरी रिपोर्ट में बताया गया है कि नाटो ने एक ऐसा वार प्लान तयार किया है जिसमें 48 गंटे में रूस का जर्रा जर्रा जल सकता है वजह है नाटो देशों पर रूस का पर्माणो निशान नाटो की धरब से जेदावनी जारी कर कहा गया है कि अगर रूस नाटो की किसी भी देश पर हमला करता है तब नाटो पूरी ताकत के साथ जवाब देगा और कुछी दिनों में रूसी सेना को खत्म करतेगा पश्चिनी मीडिया के दावे के मताबि नाटो दो दिन यानि 48 घंटे के भीतर रूस को नक्षे से मिठा देगा 48 घंटे के अंदर रूस की सेना का समूल नाश हो सकता है 48 घंटे में नाटो रूस के सभी हत्यारों को बरबाद कर सकता है और तो और दावे के मताब 48 गंटे में दुनिया में सबसे अधिक पर्माणू हच्यारों वाले रूस के सभी पर्माणू वमों की भी बत्ती गुल हो सकती है पूरो ब्रिटिश सेना अधिकारे निकोलस ग्रमन ने चेतावनी दी है कि अगर पुत्य पर्माणू हमले की तरफ आके बढ़ते हैं तो इसका रूस के लिए विनाश कारी परिडाम होगा निकोलस ग्रमन पुरिटिश सेना के अधिकारी रही है अभी वो युद्ध विशेशग्य के तौर पर दुनिया में मश्यूर है नैटो में उन्हें उमदार रक्षा उद्योग विशलेशक भी माना जाता है उसी निकोलस ग्रमन का कहना है कि अगर गूस यो प्रेन में परमाडू हमला कर देता है तो परमाडू हमले के 48 गंते के अंदर नैटो और गूस को दुनिया के नक्षे से मिका देता है नाटो की इस चेतावनी के पीछे की वज़या पुतिन की धमकी को माना जा रहा है पुतिन ने दो टूक कह दिया है कि अगर नाटो रूस या फिर रूस के दोस्त बेला रूस के खिलाफ एट भी कदम उठाया तो रूस उसे खुद पर हमला मानेगा और अपना हर हथियार लेकर जंग में कूर पड़ेगा सवाल है क्या सक्ष में नाटो की सेना रूस को 49 घंटे में खब्ल कर सकती है अगर ऐसा करना है तो कैसे होगा इसे हम आगे बताएंगे लेकिन उससे पहले पुतिन की परमाणू युद्ध की तैयारी को जान लीजिए रूस के परमाणू हथियार ऐसे तन गए है पुतिन के परमाणू हथियार ऐसे अड़ गए है किसी परमाणू मिसाइल से जब निशाना साथ ना होता है तो उसे ही खड़ा किया जाता है रूस ने ऐसे कितने परमाणू हथियारों को युद्ध के मैदान में खड़ा कर दिया है रूस ने ये परमाडू हत्यार कहां कहां तैनात कर दिया है रूस के इन परमाडू हत्यारों के निशाने पर कौन इन सभी सवालों के जवाब पश्मी मीडिया के एक रिपोर्ट में मिलता है इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पुतिन ने नैटो देशों को अपने परमाणू हत्यारों के निशाने पर ले रखा है पश्यमी मीटिया के मुताबिक योक्रेन का पडोसी देश पोलेंड पुतिन की परमाणू मिसाइल के निशाने पर है पश्यमी मीटिया के जिस रिपोर्ट में तीनो देश पर पुतिन के परमाणू निशाने का दावा किया गया है उसमें ऐसा क्यूं कहा गया है कि नैटो देशों के लिए अब ज़वाब देने का समया गया है